इस price point पर भी तक कि ये best headphones लगे हैं मुझे ये हैं Zebronics के नए Zeb Duke Plus headphones और इसको मैं जितना भी test कर चुका होना भी तक मुझे इसकी sound quality and overall performance impressive लगी product की पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो मिल जाएगी क्योंकि मैंने इसको अच्छे से test कर लिया है बड़िया वीडियोस देखने हैं तो subscribe कर लेना दबादो subscribe तो इसमें gaming mode मिलता है 70 hours तक का backup मिल जाता है ANC भी है इसमें साधी में Bluetooth का version 5.4 है ENC मिल जागा calling के लिए rapid charging का support है और भी काफी कुछ है तो मेरे पास में तो दो colors है blue है, beige है and black में भी आता है description में link मिलेगा आपको अब कुछ साल पहले मैं ने Duke का भी review किया था Duke काफी बड़िया headphone था ये उसी का successor मान सकते हैं आप एक चीज अच्छी है कि Zebronics ना आजकल जितने भी headphones launch करा है उसके अंदर ये cardboard का stand मिलता है और इसी stand के अंदर में आपको accessories मिल जाती है पहले बिल्ड इसकी मुझे solid लगी प्लास्टिक के बिल्ड के साथ में आता लेकिन बढ़िया फोल्डेबल डिजाइन है यहां पर बढ़िया तरीके से आप जो ऐसे फोल्ड कर सकते है और फोल्डेबल डिजाइन का फाइदा होता है क्योंकि carry करने के लिए असान हो जाता है ट्रैबलिंग बगारा के टाइम पे, daily commute के टाइम पे यूज़ कर रहे हैं हेटफोन्स, Bluetooth हेटफोन्स बहुत लोग यूज़ करते हैं आजकल फोल्डेबल डिजाइन, प्लस पॉइंट होता है अब इज़ी के साथ में यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे देखो, chrome में finish भी देखने को मिल जाती है और इसके अंदर जो hinge दे रखी है न किसी भी head size पे easily आप इसको लगा सकते हैं hinge इसकी पूरी metal की दे रखी हैं यहाँ पे वैसे यह on the air headphones है बड़े experience बताऊँगा कि मुझे कैसा feel हुआ इसको लगाने के बाद में cushions इसके मुझे soft लगे, headrest पे भी आपको बढ़िया cushioning मिल जाती है कानों पे भी cushioning आपको बढ़िया मिलती है tracks को next previous कर सकते हैं center वाला button play pause के लिए काम आने वाला है calls भी ले सकते हैं इसमें आपको aux का port मिल जाएगा और type C का port भी इसमें दे रखा है inbuilt microphone दे रखा है इसलिए कह रहा हूँ calls ले सकते हैं and it does support HD AAC Kodak सबसे बेले connectivity की बात करता हूँ Bluetooth का version 5.4 दे रखा है 10 meter की range में बढ़िया connected रहते हैं कोई issue नहीं है and कई लोग ये सवाल पूछने हैं भाई हमारे phone में Bluetooth का version 5.2 है या 5.1 है तो connectivity मिलेगी हाँ मिलेगी बिल्कुल मिलेगी and 10 meter तक बढ़िया connectivity मिलेगी अब हैं ये on-air headphones but कान के size पर depend करता है तो भाई मेरे को तो on-air क्या पूरा मेरा कान cover हो चुका है तो मैं तो कह सकता हूँ कि over-air वाला काम इसने कर दिया है comfort इसका मुझे बढ़िया लगा भाई fit इसकी काफी proper मिलती है किसी भी head size पर easily fit हो जाएंगे bass हमेशा अच्छा-कासा मिली जाता है तो इसमें भी आपको bass तगड़ा मिलने वाला है trebles भी इसमें आपको अच्छे मिलने वाले है even जो vocals है न कई बार क्या होता है bass over power होता है तो vocals डब जाते हैं किसी-किसी headphone में इसकी बात नहीं कर रहा हूँ इसमें vocals clearly समझ में आते हैं तो music experience इस पे मेरे को बढ़िया मिला है and अब यहाँ पे ANC की बात करते हैं dedicated button दे रखा ANC के लिए आपको सिर्फ एक beep सी सुनाई देती है ANC पे आप जा सकते है ANC कितने TV का है यह मुझे नहीं समझ में आया mention नहीं कर रखा है लेकिन यहाँ पे fan AC की noise जो है वो easily दब जाती है और अगर आप गाने वाने सुन रहे हैं फिर तो यार आपको बाहर की अबाद सुनाई नहीं देने वाली अब यहीं पे मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ ANC इसमें है अगर आप ANC यूज करते हैं तो 50 hours तक का playtime मिलेगा अगर ANC आप off रखते हैं तो 70 hours तक का playtime मिलेगा इसी के साथ में इसमें rapid charging का feature भी है जिसमें 10 minute के charge पे आपको 200 minute तक का run time देखने को मिल जाता है साथ में dedicated game mode भी दे रखा प्ले वाला बटन उसको दबाएंगे तो आपको gunshot की आवाज सुनाई देगी उसके बाद में ये gaming mode पे switch हो जाता है मैंने थोड़ी बहुत gaming करता हूँ casual gamer हूँ यहाँ पर मैंने कोई latency का issue नहीं देखा यहाँ पर अब ANC तो है इसमें ENC भी है sound leakage अगर आपने headphones पहने हुए हैं उसके बाद में अगर आप 90% volume से उपर जाते हो तो आपके बगल वाले को समझ में आ जागा क्या सुन रहे हो 90% से नीचे गाना सुन रहे हो depend करता है गाने के उपर भी तो 80-90% volume से नीचे आप गाना सुन रहे हो तो आपके कान में आप क्या सुन रहो वो बगल वाले को पता नहीं चलेगा बागी buttons पर अच्छी तरीके से काम करते हैं volume को कम जादा करना हो तो यहाँ पर buttons जो है काफी बढ़िया response देते हैं इसमें भी आपको जो है instant आपको response मिलेगा lag नहीं मिलने वाला कि button दबाया volume बाद में कम हो रही है ऐसा नहीं है तो यहाँ पर आपको buttons भी सही तरीके से performance आपको दे रहते हैं tracks को next करना हो, previous करना हो buttons यहाँ पर dedicated दे रखे हैं बढ़िया तरीके से यहाँ पर performance मिल जाती है even voice assistant को activate करना हो सही तरीके से यहाँ पर काम करते है comfortable है तो long hours के लिए भी आप इसको पहन सकते है बाकी कुछ पूछना है तो comment में आप पूछ सकते हैं उसका जवाब दूँगा जल्दी से जल्दी subscribe नहीं के तो subscribe कर लो मैं कि अलग-अलग gadgets जो है यहाँ पर दिखाता रहता हूँ मिलता हूँ अगले वीडियो में